राधा वलप श्री हरीवंस इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने जा रहे हूँ दीपा वले की पूजा करने के बाद पूजा की चौकी कब उठानी है विसरजन विधी के बाद कौन सी सामगरी का क्या करना है तो जैसे कि जो हम भोग शड़ाते हैं नैवेद भगवान को अ अपित करते हैं वो आप एक किनारे रखे रह सकते हैं पूरी रातरी रखा रहता है कई छेत्रों में ऐसा नियम है और कई लोग जो है उठा भी लेते हैं उठा भी सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है जो बागी बहुत सारे फल आप चड़ाते हैं नारीयल या मिठाई वो सारी जो आप अनाज अगर चड़ाते हैं सब्त धान्य तो वो रखे रहने देंगे उसे नहीं उठाना है बाकी पूरी पूजा की सामगरी कोई भी नहीं हिलानी है पूरी पूजा की चौकी जो है हमें वो सुबह ही उठानी होती है सुबह उठाने का खास नियम है इस नांध्या से निवरत्त होने के बाद जबाप पूजा के आसन में बैठेंगे सबसे पहले आजमन कर लेना यानि शुद्धी करन करके ही पूजा की चौकी इस परस करिएगा ध्यान रखना है ठीक ना फिर क्या करना है कि आपको पूजा कर लेनी है पांच उप्चार से जैसे कि आप र करें और कुछ भोग लगा दीजेश चाहिए आप लां है पशL TV भोग लगाते हो फालतां कुछ मिठाई रखाओ वह ढ मोग लगा दीजेज़煼 फ्या झोद कर लीजेश मयाश्ना कि कोई पूजा पार्ट में गलती हो गयी हो तो Sभी भ sovereignty क favor यह अब जो हमेदिक को विदा क कर देंगे हम क्योंकि हम कल उनने को यह बिदा कर सकते हैं अगर आपने फेलता को चाहे तो आपर रख सकते हैं मतलब उनको रख पूजा के स्थान पर जहां पर मातलक्ष्मी रहती है और अगर आपके इच्छा तो आप विसर्जित भी कर सकते हैं हम लोग विसर्जित कर देते हैं तो इस तरह से जो है कलश में सभी देवी देवताओं को विदा करने के लिए प्रार्थना बोलने होती है हाथ में फूल ले एसा कहते हैं हैं सभी का आसन अलग अलग से पीछे खिसका देना सभी नवग्रहों को पीछे खिसकाएं गार जब कलस आस्ट रदलकमल बिगड़ जाता है तो बिगड़ जाने दीजा ठीकिना और ये अपने हिला दीया कलस तो ये विदा हो गए लेकिन ध्यान रखेगा्ए पूरी चौकी नहीं हिलाना है अलग-अलग से जिन्हें विदा करना है उन्हीं का आसन पीछे किसकाना होता है ठीक है ना जो मिट्टी की मूर्तियां है लक्ष्मी गणेश की या फिर कोई फोटो है उन्हें आप जो है अपने मंदिर में विराजमान कर सकते हैं ठीक है अभी या जब ही आपकी इच्छा हो बागी पूरी पूझा की सामान आपको बता देते हैं तो जो हम अभूशन चढ़ाते हैं माता लक्ष्मी को वह आप जो है अपने जोरी में रख लेंगे आपके या अभूशन तो आप अपने प्रयोग में ले सकते हैं ठीक है जो शिंगार का समान च्राथे हम माता लक्षमी को वह आप रशासुरूप घ्रहन करेंगी खुद के लिए ठीक है पहन लिजिए सुख ले ली जै आप सुबह भी माता लक्षमी को सिंदूर लगा करके और अपने माथे पर लगा लिजे लक्ष्मी माता का लगाया हुआ जूठा सिंदूरी से सुहाग लेना कहते हैं ठीक है ना तो यह आप कर लीजिए बाकि जो है अब कलश का नारियल क्या करना है बात कर लेते हैं कलश पर जो नारियल रखा होता है इसको जो है आप रसोई में देते हैं और नया जो इस बार का दिवाली का नारियल होता हुआ उसको हम रखे रहने देते हैं पूजा इस्थाल में ही आप चाहें तो जैसे की मतलब कहीं भी रसोई में अगर रसोई आपकी सही दिशा में बनी है तो यानि उत्तर पूर्विदिशा में ही आपको रखना होता है तो सबसे सही सथान जो है मंद Alrighty होता चाहिए तो तो कर भी सकते नहीं भी अगर कर पा रहें कोई रहने दिश कोई पार रखे रहता है क्लश के उपर पूर पात्र में जो हमनने अनाश रखा होता है जैसे कि चाफल व गर तो यह आ चीडियों को खाने लें के लिए डाल सकते हैं या फिर इकठा करके गाई को भी खेला सकते हैं या फिर जो है आप मतलब किसी भी तालाब नदी में जो है डाल सकते हैं। उसे मशलियां खालेंगे। इस तरह से प्रति दिन वैसे चिडियों को डालना सबसे जादा उत्तम होता है तो यह करना है और आम की पत्ते तो फूल के साथ विसरजन में जाएंगे कलश की अंदर जो आप दक्षना डालते हैं वो आप अपनी तिजोरी में रख सकते हैं कौडी वगर अगर डालते हैं तो हल्दी सुपाडी जो भी है आप खाने के प्रयोग में भी ला सकते हैं या फिर विसरजन विधी में रख दीजे मतलब की फूल पत्र के साथ वो नदी में चले जाएंगे ठीक हैं आंगे जो नवग्रह के रूप में सुपाडियां रखी हैं इन्हें भी आप प्रशास रूप खा सकते हैं वैसे तो वि तो यह अंनाज में मत मिलाइएगा इनको क्योंकि पूरा अनाज फिर आपका प्रशाद बन जाएगा फिर वो प्रहाद दुबारा कैसे भगवान को भोग को बहुत लगानाए तो आप पूरा जो अनाज में अगर डाल देंगे तो भूरा प्रशाद बन जाएगा इसलिए क ही इस्तेमाल करिए किसी दिन भोजन में बना करके उनको डाल दीजेगा खा लेजेगा ठीक है इस तरह से और जो कोड़ी वगएरा जैसे कि अगर आप पोटली बनाते हैं कोड़ी गोंती चक्र हल्दी कमल गटे के बीस तो वह पोटली में डाल करके और एक कमल का फूल या फि जो है आप किसी कन्या को भी दान कर सकते हैं वैसे दान करना चाहिए क्योंकि हमने ये भगवान को समर्पित किया है ठीक है ना और बाकी कोई चीज जो है नहीं बाटनी होती है जैसे हम प्रशाज जरूर बाटते हैं दीपावली का तो वो अलग से जो हम चढ़ाते हैं वही ला सकते हैं 500 भी खा सकती है मैं लाएं सब कोई खा सकता है और अगर नहीं खा पा रहे हैं तो फूल पती के साथ जो है आप इसरजन के लिए रख दीजेगा जो हम भगवान को जनेव अर्पित करते हैं यग्यों पवीत उसे आप अपने परिवार में कोई भी पहनता हो पत लाल तो उसे आप घर के मंदिर में ही पूजा में किसी भी प्रकार से प्रयोग में ला सकते हैं या फिर जादा तर हमारे घरों में क्या होता है कि हम ऐसा ही वस्तर जो है भगवान को आसन देने के लिए प्रयोग करते हैं जो कि नया हो और उसे हम ब्लाउज बनवाने के लि घर में पंडी जी पूजा कराने आते हैं तो उसको उस वस्र को भी समेट करके पंडी जी को ही दे दिया जाता है ठीक है कई ऐसे व्रत तेवहार होते हैं जिसमें ज्यादा तर दान के लिए ही कहा जाता है तो जिसको भी श्रिंगार की सामगरी दान की जाती है उसको रख करके दे दिया जाता है तो इस तरह से आपको पूरी पूजा की सामगरी का विसरजन करना है फूल पत्र उठा करके या तो नदी में विसरजित करिए या फिर गड़ा खोद करके जो है घर में ही गाड़ देचे पूराने जो मिट्टी के लक्षमी गड़ेस हो उनको भी घर के ही ग अब बढ़िया से और फिर आपको गंबले में विसरजित या फिर नदी में विसरजित करना चाहिए और यह जो कैलेंडर वगएर अगर फट गए हो तो इन्हें भी आप नदी में विसरजित कर सकते हैं ध्यान रखेगा कोई भी ऐसे चीज़ लक्षमी गड़ेस की मूर्ती कि किसी भी पेर के नीचे डाल के नहीं आना या फिर सुखी नदी जहां पानी ही ना हो कि किसी के पैर में पड़े कुते यहां वहां ले जाके रोड में डाल रहे हैं ऐसे हो जाने से जो है आपके पुन्य समाप्त होते हैं ठीक है तो अच्छे से विसरजित करिएगा कोई प्रशाद कोई भी करण पैरों के नीचे नहीं आना चाहिए इसी तरह से व्रत्योहार की पूजा विधी और रिस्तों में सामन जयत पूजा पारधर्म भक्ती नाम जब के वीडियो देती रहते हूं जिन्हें देखनी क्लाप एक बाच चैनल पर जरूर आईएगा राधे रा